आइए अब हम देखते हैं कृषि के एक अन्य विधि जिसे हम कहते हैं विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि। अब ये विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि जो है, इसकी क्या-क्या विशेषताएँ होती हैं, तो इसकी विशेषताओं पर हम बात कर लेते हैं। आ, पूरे पृथ्वी पृथ्वी पर या हम कहें कि ग्लोब के जो मध्य अक्षांश हैं, मध्य अक्षांशीय जो क्षेत्र हैं, इनके आंतरिक अर्धशुष्क क्षेत्र। और बच्चों आप तो ये जानते ही होंगे कि मध्य अक्षांशों में हम जब जाते हैं तो महाद्वीपों का जो आंतरिक भाग, हम पूर्वी और पश्चिमी छोर को छोड़कर जब उसके आंतरिक क्षेत्र की बात कर रहे हैं, स्पेशली मध्य अक्षांशों में, तो यहाँ पर हमें कुछ घास के मैदान देखने को मिलते हैं। अर्धशुष्क, पूरी तरह से शुष्क नहीं है, ना ही पूरी तरह से यहाँ पर आर्द्रता देखने को मिलती है, तो इसे हम अर्धशुष्क क्षेत्र कह रहे हैं। तो महाद्वीपों के इन्हीं आंतरिक अर्धशुष्क क्षेत्रों में जो मध्य अक्षांशों में मिलते हैं, यहाँ पर ये विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि की जाती है। अब हम देखें कि कौन-कौन सी विशेषताएं हैं इनकी। तो पहली बात तो ये कि इसमें मुख्य जो फसल होती है इस अनाज कृषि वाले क्षेत्र में, यहाँ की मुख्य फसल गेहूं है और गेहूं के अलावा यहाँ पर जौ, जई, राई, मक्का, इन फसलों की कृषि जो है वो की जाती है। दूसरी चीज़ हम देखते हैं कि ये बहुत ज़्यादा यंत्रीकृत कृषि या हम जिसे मशीनीकृत कृषि कहते हैं, इसे कहा जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर इस प्रकार की कृषि की विधि में बहुत ज़्यादा मशीनों या यंत्रों का प्रयोग किया जाता है और इतना ज़्यादा प्रयोग किया जाता है कि फसलों को उगाने से लेकर काटने तक, मतलब बुआई से कटाई तक, पूरी तरह से जो कार्य है कृषि का वो मशीनों या यंत्रों के द्वारा ही किया जाता है। इसीलिए हम इसे यंत्रीकृत कृषि भी कहते हैं। और चूँकि इस प्रकार की जो कृषि है ये जितनी भी जो हम जो अर्धशुष्क क्षेत्र की बात कर रहे हैं, यहाँ पर विरल जनसंख्या मिलती है, मतलब जनसंख्या का घनत्व जो है वो बहुत कम है, बसाहट कम मिलती है। तो आ, कम बसाहट वाले क्षेत्र में की जा रही है। और दूसरी चीज़ हमने कहा कि मशीनीकृत कृषि है। ये दोनों ही विशेषताओं के कारण हम देखेंगे कि इस कृषि वाले क्षेत्रों में प्रति व्यक्ति उत्पादन जो है वो बहुत अधिक प्राप्त किया जाता है, क्योंकि हर कार्य जो है वो मशीनों के द्वारा किया जा रहा है और जनसंख्या भी कम है, तो प्रति व्यक्ति उत्पादन यहाँ पर बहुत अधिक होता है।
अब हम क्षेत्र पर बात कर लेते हैं कि विश्व के किन-किन क्षेत्रों पर इस प्रकार की कृषि की जाती है। तो अभी थोड़ी देर पहले हमने बात की ही थी कि मध्य अक्षांशों के महाद्वीपों के आंतरिक भाग जो अर्धशुष्क क्षेत्र हैं, जिसे हम घास के मैदान भी कहते हैं, इन ये जो घास के मैदान हैं यही ये इस कृषि के प्रमुख क्षेत्र हैं। जिसमें हम देख लेते हैं कि जो यूरेशिया है, यूरेशिया में स्टेपीज या हम उत्तरी अमेरिका आ जाएं तो उत्तरी अमेरिका के प्रेरी घास के मैदान पर, दक्षिण अफ्रीका की बात करें तो दक्षिण अफ्रीका के वेल्स, ऑस्ट्रेलिया में आ जाएं, ऑस्ट्रेलिया का जो डाउन्स घास का मैदान है और न्यूजीलैंड के कैंटरबरी, इन सभी घास के मैदानों में इस प्रकार की कृषि जो है वो प्रचलित है। अब हम कृषि की दूसरी एक अन्य विधि जिसे मिश्रित कृषि कहते हैं, इस पर बात कर लें तो मिश्रित कृषि नाम से ही स्पष्ट है, इस प्रकार की कृषि में चूँकि फसलों के उत्पादन और पशुपालन दोनों ही कार्यों को या इस दोनों ही प्रकार की कृषि को समान रूप से महत्व दिया जाता है। मतलब हमने अभी तक जितनी भी कृषि देखी उसमें हमने देखा कि कहीं पर पशुपालन प्रमुख रूप से किया जा रहा है, जैसे डेयरी फार्मिंग की हमने बात की थी, और विस्तृत कृषि या गहन कृषि की हमने बात की तो हमने देखा वहाँ पर फसलों का जो उत्पादन है वो प्रमुखता से किया जाता था। लेकिन मिश्रित कृषि में फसल उत्पादन और पशुपालन दोनों को एक समान महत्व दिया जाता है, इसीलिए इसे मिश्रित कृषि के नाम से भी जानते हैं। अब हम ये देखते हैं कि आ, किस प्रकार का उत्पादन जो है वो इस मिश्रित कृषि में किया जाता है। तो पहला तो ये है कि जिस स्थानीय बाजार के निकट ये कृषि की जा रही है, उस स्थानीय बाजार के भोजन के लिए, वहाँ पर रहने वाले लोगों के लिए भोजन की आपूर्ति के लिए फसलों का उत्पादन किया जाता है। दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पर जो पशुपालन कार्य किया जाता है तो वहाँ पशुपालन में जो पशु पाले जाते हैं उन पशुओं के चारे की व्यवस्था करने के लिए चारे का भी उत्पादन जो है मिश्रित कृषि में किया जाता है। और तीसरी चीज़ जो जिस प्रकार का उत्पादन इसमें होता है, इसमें बिक्री मतलब जो फसल का उत्पादन किया जा रहा है उन फसल उन फसलों को बेचने से जो मुद्रा प्राप्त होगी या हम कहें जो आय प्राप्त होगी, तो बेचने से मुद्रा प्राप्त करने के लिए मुद्रादायिनी फसलों का भी उत्पादन किया जाता है। तो हमने देखा कि खाद्यान्न फसलों का उत्पादन तो होता ही है वहाँ पर रहने वाले लोगों के भोजन की आपूर्ति के लिए, और उतनी ही प्रमुखता से मुद्रादायिनी फसलों का भी उत्पादन किया जाता है। तो मुद्रादायिनी फसलें कौन सी हैं हमें पता है, जैसे तंबाकू है, कपास है, गन्ना है, इस प्रकार इस प्रकार की जो फसलें हैं वो यहाँ पर उत्पादित की जाती हैं। फिर कुछ विशेषताओं पर हम बात कर लें कि मिश्रित कृषि की कौन-कौन सी विशेषताएं हैं, तो हम देखते हैं कि यहाँ भी गेहूं जो है वो प्रमुखता से उत्पादित की जाती है, लेकिन इसके अतिरिक्त जौ, जई, राई इस टाइप की जो फसलें हैं उनका भी उत्पादन किया जाता है। यहाँ पर खेतों का जो आकार है वो ना बहुत छोटा होता है ना बहुत बड़ा, मध्यम आकार के खेत मिलते हैं। फिर अगली विशेषता हम देख लेते हैं, कृषि में जो यंत्र, औजार या उपकरण प्रयोग किए जाते हैं, साथ ही जब पशुपालन किया जा रहा है तो भवनों की व्यवस्था करनी पड़ती है, तो इन सभी की, इन सभी के लिए जो पूंजी है उसकी बहुत अधिक आवश्यकता होती है। और साथ ही यहाँ पर जो कृषक कार्य करते हैं तो मिश्रित कृषि को और सफल बनाने के लिए या यहाँ पर जो कृषि कार्य किया जा रहा है उसकी सफलता के लिए सबसे ज़रूरी या हम कहें अनिवार्य तत्व है कि यहाँ योग्य और कुशल श्रमिक कार्य करें। अब ये कौन-कौन से क्षेत्रों में की जाती है विश्व के, तो हम बात कर लें पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका, मतलब संयुक्त राज्य अमेरिका का पूर्वी भाग, इसके साथ ही कनाडा, अर्जेंटीना और जर्मनी, फ्रांस, यूके, नीदरलैंड, या हम कहें कि महाद्वीपों के जो समशीतोष्ण भाग है या हम पूरी पृथ्वी पर के जो समशीतोष्ण क्षेत्र हैं वहाँ पर मिश्रित कृषि जो है वो की जाती है। अब हम अगली कृषि पद्धति की बात करते हैं, बाजार के लिए सब्जी व उद्यान कृषि, जिसे हम मार्केट गार्डनिंग या हार्टिकल्चर के नाम से भी जानते हैं। हाँ, ऐसी कृषि में हम देखेंगे जिसमें अधिक मुद्रा प्राप्त की जा सकती है, अधिक आय प्राप्त की जाती है, ऐसे सब्जियों का, फलों का या फूलों का जो उत्पादन है वो किया जाता है। और ऐसी सब्जियां, फल या फूल की जब हम बात करते हैं तो इनकी विशेष रूप से डिमांड या मांग जो है वो उन नगरीय क्षेत्रों में होती है। ये इस कृषि पद्धति की एक प्रमुख विशेषता होती है। अब अगली विशेषता की जब हम बात करें तो इसमें खेतों का आकार छोटा होता है और अधिक श्रम और पूंजी की जो है वो आवश्यकता होती है, क्योंकि इसमें जो फल या सब्जियां या फूलों का उत्पादन होगा उसे विशेष रूप से उत्पादित करने के लिए अधिक श्रम की भी आवश्यकता होती है और अधिक उत्पादन के लिए पूंजी की भी आवश्यकता होती है। अब इस प्रकार की जो कृषि है वो किन क्षेत्रों में की जाती है विश्व में, तो हम देखते हैं उत्तर पश्चिमी यूरोप, उत्तर पूर्वी अमेरिका और साथ ही अभी जो हमने बात की थी भूमध्य सागरीय क्षेत्र, इस क्षेत्र में भी उद्यान कृषि जो है वो की जाती है। यहाँ के जो औद्योगिक क्षेत्र हैं, यहाँ पर आ, हम देखेंगे कि जनसंख्या का घनत्व जो है वो बहुत अधिक है। चाहे हम उत्तर पश्चिमी यूरोप की बात करें, उत्तर पूर्वी अमेरिका की बात करें या भूमध्य सागरीय क्षेत्र, इन क्षेत्रों के आसपास बहुत ज़्यादा औद्योगिकरण हुआ है और जो औद्योगिक क्षेत्र हैं, औद्योगिकरण के कारण यहाँ पर जनसंख्या की बसाहट भी बहुत अधिक है। तो अधिक जनसंख्या घनत्व मिलने के कारण इन इस प्रकार की जो सब्जी हैं, फल या फूलों की डिमांड बहुत अधिक होती है। अब हम देखते हैं इसके जो भूमध्य सागरीय क्षेत्र या इन क्षेत्रों जहाँ पर ये इस प्रकार की कृषि की जाती है, उसमें दो कृषि जो है प्रमुख रूप से की जाती है। पहला सब्जी खेती है और दूसरा उद्यान कृषि है। जब हम सब्जी खेती कह रहे हैं तो नाम से ही हमें पता चल रहा है कि यहाँ पर सब्जियों का उत्पादन प्रमुख रूप से किया जाता है। हाँ, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ पर जो सब्जियों की खेती की जाती है या उत्पादन किया जाता है, इसे हम ट्रक फार्मिंग या ट्रक कृषि के नाम से भी जानते हैं। और वो इसलिए क्योंकि जिन सब्जियों या फलों का यहाँ पर उत्पादन होता है उसे ट्रकों के द्वारा फार्म से, कृषि फार्म से बाजार तक ले जाया जाता है। या मैं ये कहूँ कृषि फार्म से जो बाजार के मध्य की जो दूरी है या यातायात या परिवहन की जो हम बात करते हैं, उसे रातों रात ट्रक के द्वारा तय किया जाता है और इसीलिए इसे ट्रक फार्मिंग या ट्रक कृषि के नाम से जाना जाता है। अब दूसरा हम देखते हैं उद्यान कृषि। उद्यान कृषि में फलों और फूलों का उत्पादन होता है। हमें मालूम है कि गार्डन में फूलों का उत्पादन होता है या रोपण कृषि या बागाती कृषि में भी हम देख रहे थे कि अलग-अलग टाइप के फलों का उत्पादन जो है वो किया जाता है। और ये कृषि प्रमुख रूप से नीदरलैंड की जब हम बात करते हैं, आप देख रहे हैं नीदरलैंड, नीदरलैंड जो है वो फूलों की खेती के लिए विश्व प्रसिद्ध है। और यहाँ पर जो ट्यूलिप, यहाँ देख भी पा रहे होंगे आप, ट्यूलिप एक फूल होता है और इसकी कृषि के लिए ही नीदरलैंड जो है वो विश्व प्रसिद्ध है और इस ट्यूलिप फूलों का जो निर्यात है वो यूरोप में किया जाता है। फिर हम देखते हैं कि कारखाना कृषि, इसी में ही जहाँ गाय, बैल और कुक्कुट का पालन किया जाता है, इसे कारखाना कृषि के नाम से भी जाना जाता है।
अब हम देखते हैं संगठन के आधार पर भी दो प्रकार की कृषि पद्धतियाँ जो हैं वो प्रचलित हैं। पहला है सहकारी कृषि, जिसका जो संचालन है वो शासन के द्वारा किया जाता है, जिसे हम कोऑपरेटिव एग्रीकल्चर के नाम से भी जानते हैं। और दूसरा है सामूहिक कृषि, ये किसी समाज या संस्था और समूह के द्वारा इस कृषि पद्धति का संचालन किया जाता है। तो पहले हम देखते हैं सहकारी कृषि। सहकारी कृषि में आ, क्या होता है कि किसानों का एक समूह होता है और ये समूह जो है वो अपने कृषि से अधिक उत्पादन लाभ कमाने के उद्देश्य से कार्य करते हैं और ये एक सहकारी संस्था बनाते हैं और इस संस्था के माध्यम से ही कृषि का जो कार्य है वो किया जाता है। आ, किसान जो है वो व्यक्तिगत खेत उसका सही सलामत होते हुए भी हम देखते हैं कि सहकारी रूप में कृषि कार्य करते हैं। और इसकी अगली विशेषता ये होती है कि ये जो संस्था बनाई जाती है इस कृषि पद्धति में, यह सहकारी संस्था जो है वो प्रत्येक रूप में जो है हर उत्पाद के रूप में, चाहे हम कृषि उपकरण की बात करें या निर्यात के लिए, बेचने के लिए, सभी रूपों में जो है कृषि की सहायता जो है प्रदान करता है इन संस्थाओं को। फिर ये जो सहकारी संस्था है ये अपने उत्पाद जिस भी जो भी ये प्रोडक्शन करते हैं, कृषि का जो भी उत्पाद होता है, इन उत्पादों को ये संस्थाएँ जो हैं वो अपनी शर्तों पर ही बेचते हैं। अब देखिए हम कि पूरे विश्व में किन क्षेत्रों में इस प्रकार की कृषि पद्धति प्रचलित है। तो उसमें प्रमुख रूप से हम देखें यूरो यूरोप, नीदरलैंड है, डेनमार्क, बेल्जियम, स्वीडन और इटली। लेकिन इन सभी देशों में भी हम देखते हैं कि इस ये कृषि पद्धति जो है वो सर्वाधिक सफल या सक्सेस जो है वो डेनमार्क में डेनमार्क में देखने को मिलती है। डेनमार्क एक ऐसा देश है जहाँ पर प्रत्येक किसान जो है वो किसी न किसी सहकारी संस्था का सदस्य होता है। तो यहीं पर ये अधिक सक्सेस देखने को मिलता है हमें। अब दूसरा हम देखते हैं सामूहिक कृषि। सामूहिक कृषि जो है वो कृषि उत्पादन के साधनों का इस कृषि पद्धति में कृषि उत्पादन के साधनों का जो संपूर्ण स्वामित्व होता है वो किसी आ, समाज या सामूहिक श्रम पर आधारित होता है।
इसमें किसान जो है वो अपने उसके पास जितने भी संसाधन होते हैं, कृषि के उपकरण होते हैं, कृषि कार्य के लिए जो भी संसाधन उसके पास उपस्थित हैं, मिलते हैं, इन सभी संसाधनों को मिलाकर ये कृषि कार्य करते हैं। अब भूमि का इनको ये अथॉरिटी होती है कि ये जहाँ पर भी कृषि कार्य कर रहे हैं वहाँ पर भूमि का एक छोटा सा हिस्सा जो है वो अपने पास रख सकते हैं। पूरी तरह से इसमें सरकार का नियंत्रण होता है इस प्रकार की कृषि में, और जो उत्पाद इसमें होते हैं, कृषि से संबंधित जो भी उत्पाद मिलते हैं, इन उत्पादों को आ, सरकार ही जो है वो निर्धारित मूल्य पर आ, खरीदती है। इसके मतलब ये कृषि पद्धति जिस जो हम सामूहिक कृषि की बात कर रहे हैं, तो हम देखते हैं कि ये कृषि पद्धति कहाँ प्रचलित है। तो यूएसएसआर या जिसे हम पूर्व सोवियत संघ कहते हैं, अब इसका विघटन हो गया है और इसका सबसे बड़ा देश हमें पता है कि रूस है। तो पूर्व सोवियत संघ में ये प्रमुख रूप से इस प्रकार की कृषि पद्धति प्रचलित है और आपको पता होना चाहिए और बोर्ड परीक्षा के हिसाब से भी आपके लिए ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में ये बनता है कि पूर्व सोवियत संघ में सामूहिक कृषि को किस नाम से जाना जाता है। तो पूर्व सोवियत संघ में इसे कोल खहोज, कोल खहोज के नाम से जाना जाता है। ये इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। और इसके साथ ही साथ संगठन के आधार पर यदि आपसे पूछ लिया जाए कि सहकारी कृषि और सामूहिक कृषि, इन दोनों में क्या अंतर है, या तो इनकी अलग-अलग विशेषताएं पूछी जा सकती हैं या इन दोनों में अंतर। तो ये जितने भी पॉइंट्स आपको बताए गए हैं इनकी विशेषताओं के संबंध में आप इसी को अंतर के हिसाब से भी लिख सकते हैं। तो हमने देखा कि जो सहकारी कृषि है वो एक किसी सहकारी संस्था या समूह के द्वारा संचालित की जाती है, लेकिन सामूहिक कृषि जो है वो इस पर पूरी तरह से आ, सरकार का या शासन का जो है वो स्वामित्व होता है। तो ये जो विशेषताएं बताई गई हैं उसको आप ध्यानपूर्वक थोड़ा सा केयरफुली इसका स्टडी करेंगे, क्योंकि डिफरेंस के रूप में भी ये आपसे पूछा जाता है। कृषि की एक अन्य पद्धति है जिसे हम मिश्रित कृषि के नाम से जानते हैं। थोड़ी देर पहले हमने चर्चा भी की थी कि मिश्रित कृषि में हम फसलों के साथ साथ मतलब फसलों का उत्पादन तो किया ही जाता है और साथ ही पशुपालन का भी कार्य जो है वो किया जाता है। अब ये जो फसलों का उत्पादन यहाँ पर होगा वो किस उद्देश्य की पूर्ति के लिए किए जाते हैं? तो प्रमुख रूप से हम देखेंगे इसके तीन उद्देश्य होते हैं। पहला, जो स्थानीय बाजार वहाँ का होता है, उस स्थानीय बाजार में जो भोजन की डिमांड होती है, उस भोजन की आपूर्ति के लिए फसलों का उत्पादन किया जाता है। पशुओं को जो चारा खिलाया जाता है, उस चारे के लिए फसलों का उत्पादन किया जाता है। और तीसरी चीज़, ये जो फसल है उसको जब बेचा जाता है तो उसे बेचने से जो मुद्रा प्राप्त की जाती है, तो उस मुद्रा को प्राप्त करने के लिए भी हम कहें कि मुद्रा प्राप्ति के उद्देश्य से, आय कमाने के उद्देश्य से ये कृषि की जाती है या इस कृषि में फसलों का उत्पादन किया जाता है। अब प्रमुख रूप से कौन सी फसलें उगाई जाती हैं, तो हम, हमने तो देखा ही भाई कि मिश्रित कृषि में जितना फसलों का उत्पादन किया जाता है उतना ही समान महत्व जो है वो पशुपालन को भी दिया जाता है। मतलब पशुपालन और फसलों का उत्पादन दोनों ही कार्य इसमें किए जाते हैं। तो प्रमुख फसलें यदि हम देखें तो गेहूं, जौ, रई, राई है, जई है, ये जो है ये इस कृषि की प्रमुख फसलें हैं। और इसमें हम देखेंगे कि इस कृषि पद्धति में जो खेत है, इन खेतों का जो आकार है वो मध्यम आकार का होता है, ना बहुत बड़ा होता है और ना ही बहुत छोटा साइज होता है इसका। अब विश्व के किन-किन क्षेत्रों में, किन-किन देशों में इस प्रकार की कृषि की जाती है, तो पहला है यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका, फिर हम बात करें कनाडा की, अर्जेंटीना, फ्रांस हो गया, जर्मनी है, यूके है, यूनाइटेड किंगडम और नीदरलैंड। और इसके साथ ही साथ जो दक्षिणी महाद्वीप हैं, इन दक्षिणी महाद्वीप के जो सम शीतोष्ण अक्षांशीय क्षेत्र हैं या वहाँ जो देश मिलते हैं, उन देशों में भी इस प्रकार की कृषि का कार्य किया जाता है। तो बच्चों, आ, हमने देखा कि विश्व में जितने भी अलग-अलग प्रकार की कृषि पद्धतियां हैं, इन कृषि पद्धतियों पर हमने चर्चा की। आ, तो आ, ये कृषि जो है, हमने देखा कि प्राथमिक क्रिया या प्राथमिक व्यवसाय का एक महत्वपूर्ण भाग है या महत्वपूर्ण प्राथमिक क्रिया है, जिसकी अलग पद्धतियों पर, विभिन्न प्रकार की पद्धतियों पर हमने चर्चा की। और आप अपने बोर्ड परीक्षा के हिसाब से इसे तैयार करेंगे, क्योंकि बड़े क्वेश्चन के रूप में आपको किसी एक कृषि पद्धति को दिया जा सकता है, जैसे गहन निर्वाह कृषि को समझाइए, इसकी विशेषताओं का विस्तार से वर्णन कीजिए। तो आपको अलग-अलग प्रकार की कृषि पद्धतियों को भी तैयार करना है, चाहे बड़े क्वेश्चन के हिसाब से हो या कुछ टर्म्स जो टर्मिनोलॉजी हमने इसमें यूज़ किए हैं, कि कौन सी कृषि पद्धति को, जैसे स्थानांतरित कृषि की हमने बात की थी, झूमिंग कृषि की, तो इस झूमिंग कृषि को भी अलग-अलग देशों में अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है। या अभी हमने देखा सामूहिक कृषि की बात करी, इस सामूहिक कृषि को पूर्वी सोवियत संघ में किस नाम से पुकारा जाता है। तो कुछ इस टाइप के जो टर्म्स हैं वो आपके छोटे प्रश्नों के हिसाब से इम्पॉर्टेंट है। या दो कृषि पद्धतियाँ दे दिया जा सकता है और उनके बीच तुलनात्मक अध्ययन को कहा जा सकता है। तो आपको अपने परीक्षा के हिसाब से हर तरह से इस कृषि जो प्राथमिक क्रिया है इसको तैयार करना है और अच्छी तरह से नोट्स बनाना है। हाँ, साथ ही जो हमने सभी प्रकार की जो कृषि पद्धतियों की बात की, तो चाहे कोई भी कृषि पद्धति आपसे पूछी जाए तो उसके क्षेत्र को आपको अपने मानचित्र में अनिवार्य रूप से दर्शाना है, क्योंकि आपको पता है कि हमारे भूगोल में मानचित्रों का, चित्रों का एक अलग ही महत्व है और ये मानचित्र के माध्यम से जब हम अपने उत्तर को रिप्रेजेंट करते हैं तो वो बहुत ही आकर्षक हम कह सकते हैं, हमारे उत्तर को बहुत ही आकर्षक बनाते हैं। तो आप कोशिश करेंगे, या मैं कहूँ कोशिश ही नहीं, ये अनिवार्य है कि आपको अपने हर उत्तर को मानचित्र या अलग-अलग प्रकार के डायग्राम के माध्यम से ही रिप्रेजेंट करना है।